हेलो गाइस, Gossip Town देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ कृतिका। Priyanka Chopra ग्लोबल स्टार बन चुकी हैं। उनके स्टाइल, उनके फैशन, उनकी खूबसूरती की हर कोई तारीफ करता है। हर किसी के दिल में प्रियंका बस चुकी है। पर क्या आपको पता है, एक वक्त ऐसा था जब प्रियंका की जिंदगी में आ गया था डार्क फेज। जी हाँ, प्रियंका ने झेला है डिप्रेशन। वो दर्द में थी, वो बहुत परेशान थी, उन्हें समझ नहीं आ रहा था, उनकी आंखों के आगे सिर्फ और सिर्फ अंधेरा छाया था। दरअसल मैं बात कर रही हूं Priyanka Chopra के शुरुआती दिनों की, जब उन्होंने मिस वर्ल्ड का खिताब तो जीता, लेकिन उसके बाद उनकी नाक की सर्जरी बिगड़ गई, जिसकी वजह से उन्हें लगातार तीन फिल्मों से निकाल दिया गया। प्रियंका को उस वक्त एहसास हो रहा था कि उनका बना बनाया जो करियर है, शुरू होता जो चमचमाता करियर है, वो शुरू होने से पहले ही बर्बाद हो गया है। बता दूं आपको कि Priyanka Chopra डॉक्टर के पास गई थी, उनकी नाक का टिश्यू बड़ा हुआ था, जिसकी वजह से डॉक्टर ने उन्हें सर्जरी की सलाह दी। जब सर्जरी हुई तो कुछ गड़बड़ हो गई, जिसकी वजह से उनकी नाक का लुक पूरी तरीके से बदल गया और उनका चेहरा बहुत अलग सा लगने लगा, जिसके बाद उन्हें लगातार तीन फिल्मों से बाहर कर दिया गया था। उस वक्त उनके पापा उनकी हिम्मत बने थे, उन्हें मोटिवेट किया और कहा कि घबराने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर सोच समझकर एक कदम उठाने की ज़रूरत है और वो कदम है अपनी नाक को फिर से तुम्हें ठीक करवाना होगा। जो चीज़ गलत हो गई है उस सर्जरी को फिर से ठीक करवाने की थिंकिंग रखनी होगी और एक पॉजिटिव एटीट्यूड से आगे बढ़ना होगा। और फिर प्रियंका ने पीछे मुड़कर कभी नहीं देखा। प्रियंका डॉक्टर के पास गई, फिर से उनकी सर्जरी हुई और फिर उनके चेहरे में काफी बदलाव आया। इसी इंटरव्यू के दौरान जो Priyanka Chopra है, उन्होंने डायरेक्टर अनिल शर्मा की जमकर तारीफें की है। उन्होंने कहा है कि जहां मुझे बैक टू बैक तीन फिल्मों से बाहर कर दिया गया, वही मुझे अनिल जी ने फिल्म दी थी the hero spy love story. Sunny Deol थे इस फिल्म में, प्रीति जिंटा भी थी और प्रियंका का पहले किरदार मेन था, लेकिन बाद में उन्हें सपोर्टिंग रोल में कर दिया गया। लेकिन अनिल जो है उन्होंने प्रियंका को हिम्मत दी, सलाह दी कि तुम अभी सपोर्टिंग रोल में काम करो, कोई बात नहीं, लेकिन तुम अच्छा काम करना, तुम्हें लोग पहचानेंगे और तुम जल्द ही आगे बढ़ोगी। और ऐसा ही हुआ। फिर प्रियंका ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। इस तरह की तमाम अपडेट्स के लिए गाइस Gossip Town जरूर देखिएगा।